अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel Monisa's kitchen. आज हम बनाएंगे meethi tikkiyan, जिसे हम Khasta भी कहते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम लेंगे मिक्सिंग बाउल और इसमें डालेंगे मैदा एक कप, एक चौथाई कप सूजी और सफ़ेद तिल, ये भी एक चौथाई कप, और एक चौथाई कप ही नारियल का बुरादा। अब हम लेंगे शक्कर, यह हाफ कप है, इसे हम पहले पीस लेंगे और शक्कर के साथ ही तीन चार हरी इलायची डाल देंगे। ये देखें अच्छा सा पाउडर हो गया है। अब इसे भी ऐड कर देंगे। और ये मैंने लिया है सिर्फ हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून नमक। और ये मैं ले रही हूँ टू टेबल स्पून मेल्टेड घी, चाहे तो रिफाइंड ऑयल या डालडा भी ले सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से मिलाएंगे हाथ से इस तरह से दो तीन मिनट तक। ये देखिए आटा उठाने पर इस तरह से बंधने लगा है, तो अब इसे गूंद लेंगे। आटा गूंदने के लिए मैंने लिया है हाफ कप दूध, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और एक टाइट सा डो बनाएंगे। बस डो हमारा तैयार है। अब इसे ढक कर रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट तक, उसके बाद बनाएंगे। ये देखिए हाफ कप दूध लिया था मैंने आटा गूंदने के लिए, इसमें से हाफ बच गया है। चाहे तो पानी से भी गूंद सकते हैं, लेकिन दूध से टेस्ट अच्छा आता है। बीस मिनट हो गए हैं। एक बार और आटे को थोड़ा सा गूंथ कर चिकना कर लेंगे और इसे तीन चार हिस्से में डिवाइड कर लेंगे। इसकी अब एक मोटी सी रोटी बेलेंगे। देखें इतनी मोटी है। अब ऊपर से फोक कर देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारी टिक्कियां हैं वो फूलेंगी नहीं, और फूलेंगी नहीं तो क्रिस्पी बनेंगी। अब इसे किसी कुकी कटर या छोटे से गिलास से कट कर लेंगे। इसी तरह से हम सारी तैयार करके रख लेंगे, उसके बाद फ्राई करेंगे।
यहाँ हमारा ऑयल गरम है। ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए वरना डालते ही टिक्कियाँ जलने लगेंगी। बस मीडियम होना चाहिए। तेल में डालने के बाद फ़ौरन इसे टच नहीं करेंगे वरना टूट सकती हैं। इन्हें हम medium to medium low flame पर फ्राई करेंगे गोल्डन कलर आने तक। उसके बाद निकाल लेंगे। देखिए एक साइड से सिक चुकी हैं टिक्कियाँ, तो सारी पलट देंगे। आप भी ट्राई करें इस रेसिपी को। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू और इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।